कर्नाटक विधानसभा चुनाव में राहुल गांधी ने एक वक्तव्य दिया था, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी बजरंगबली लेके गए थे, लेकिन बजरंगबली वहां फेल हुए और सोशल इंजीनियरिंग पास हुआ। उत्तर भारत में जब पिछड़े राजनीति की बात करते हैं तो अमूमन जो फोर फ्रंट पे आता है वो यादव राजनीति। तो राजनीतिक रूप से यादव उत्तर भारत में काफ़ी सक्रिय हैं, विशेष रूप से बिहार और उत्तर प्रदेश में, और लंबे समय तक शासन में भी रहे और उनके खिलाफ बहुत तरह की साजिशें भी रची गई। आजकल दक्षिण भारत में पिछले कई महीनों से यादव महासभा एक्टिव है। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और तमिलनाडु में लाखों की संख्या में यादवों की सभा हुई, यादव महासभा। सामाजिक चेतना और राजनीतिक चेतना का बहुत ही तीव्र गति से विस्तार हो रहा है और एक तरीके से उत्तर और दक्षिण की जो खाई है वो खाई खत्म हो, होती जा रही है। दोस्तों, ratan lal बोल रहा हूं और आप देख रहे हैं ambedkarnama. मेरे साथ इस प्रोग्राम में डॉक्टर Suraj Mandal हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी के श्रद्धानंद कॉलेज में पढ़ाते हैं और लेट बीपी मंडल साहब के ग्रैंडसन हैं, मंडल कमीशन। आजकल दक्षिण भारत के हर इस तरह के बैकवर्ड क्लासेस यादव कम्युनिटी के प्रोग्राम में बतौर चीफ गेस्ट वहां पर शिरकत कर रहे हैं, जा रहे हैं। इनसे समझने की कोशिश करेंगे क्योंकि अब तक बैकवर्ड पॉलिटिक्स थी साउथ का साउथ में, नॉर्थ का नॉर्थ में, तो क्या इस समय डिजिटल वर्ल्ड में क्या दोनों का जो गैप है वो खत्म हो रहा है? यादव चेतना वहाँ किस तरीके से है? क्योंकि यहाँ नॉर्थ में तो यादव चेतना जो है अभी इंडिया के साथ है, लार्जली जो है सेकुलर मोर्चा के साथ है। दक्षिण भारत में क्या स्थिति है ये समझने की कोशिश करेंगे इस एपिसोड में। स्वागत है सूरज जी।
नमस्कार।
ये नमस्कार जी, बताएं। jay bhim, जय मंडल, जय पेरियार जी।
jay bhim, जय मंडल, जय पेरियार। सनातन धर्म का जब बात आता है तो उसका अलग अलग व्याख्या होता है। कृष्ण की भी व्याख्या अलग अलग हुई है।
हम्म।
एक फर्जी कैरेक्टर सुदामा करके, और सुदामा के नाम पर क्या तो पूरा का पूरा एक समाज, एक ब्राह्मण समाज के समय समक्ष नतमस्तक हो जाए, उस तरह की जो वैचारिकी है वो वैचारिकी काफ़ी फैल रही है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इसके विपरीत जो यादव महासभा भी जो पहले सिर्फ यादवों की बात करती थी, उसके विपरीत आज वो पिछड़े वर्ग के संदर्भ में अपनी मांगे रख रही है।
हम्म।
उनकी जो मांगे हो रही है वो ये हो रही है कि जाति जनगणना कराओ। उन अभी जो सभा हुई त्रिची में, जिसमें मैं समझता हूँ आठ दस लाख लोग उपस्थित थे, और
हम्म। आप स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे वो क्लिपिंग्स वीडियो की। जी।
और उसमें मैं भाषण भी दिया, और लगभग ये सर्वसम्मति से तय किया गया कि पूरे भारत में इस पर जोर लगाया जाए कि जाति जनगणना हो, उसके साथ मंडल कमीशन पूरी तरह लागू की जाए। तो ये तो सिर्फ महज एक जाति की नहीं है, ओबीसी एक पूरे पूरे समुदाय या कहिए जो शरद जी बराबर कहते थे कि जाति से जमात की राजनीति, तो यहाँ जमात की राजनीति, जमात की मांग हो रही है।
हम्म।
और तमाम जो वक्ता थे वहाँ, चाहे वो उत्तर से थे या दक्षिण से थे, वो इस बात पर सहमत थे। तो और इसके साथ साथ आपने नाम लिया तेलंगाना का। तेलंगाना में तो लगातार पांच कन्वेंशंस हुए बैकवर्ड क्लास का, जिसमें एक सबसे बड़ी बात थी कि स्टूडेंट कन्वेंशन हुआ हैदराबाद यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स और उस्मानिया के बैकवर्ड क्लासेस स्टूडेंट्स, जो पूरे इंडिया में नहीं हुआ है। और वहाँ भी जो मांगे थी, वो मांगे जो थी वो सिर्फ ये नहीं थी कि बैकवर्ड क्लास को आप हक दीजिए, वो ये भी थी कि रोहित वेमुला जैसे कांड जो हो रहे हैं उसका पुनरावृत्ति नहीं हो, वो क्यों हो रहा है, और इस पर जो है पूरी की पूरी सामाजिक चेतना बढ़े और लोग इस पर आगे आए, चाहे वो पिछड़े वर्ग के हो या दलित समुदाय के हो। तो ये बात मैं मुझे लगा कि एक नए भारत और नए संदर्भ में ये आ रहा है। और हम लोग, आप तो बराबर इस पे एक लेख भी लिखे हैं रोहित वेमुला पर, और अभी भी आप भाषण दे रहे हैं, और हम लोग देख रहे हैं कि उत्तर में भी लगातार जो दलित हमारे साथी हैं, कई लोग आत्महत्या कर रहे हैं। हमारे एक साथी हैं रितु, वो धरने पे बैठी एक महीने से और उनको निकालने की साजिश है। तो उसमें तमाम जो बैकवर्ड क्लास और दलित मिल के, आदिवासी मिल के अगर अपनी बात रखेंगे तो सरकार चाहे जितनी भी वो मनुस्मृति आधारित अपने फैसले करे, उसको एक रोक लगाने में संभव हो पाएगा। और मैं समझता हूँ उत्तर दक्षिण की राजनीति का एक मिलन और मांगों का मिलन और एक सामाजिक रूप से bahujan samaj का मिलन एक बड़ी बात हो रही है, और इस बात से भाजपा और आरएसएस को डरने की ज़रूरत है।
आपने कृष्ण का नाम लिया तो कृष्ण को जो है ना एक यादवों का देवता बनाया गया है, दक्षिण में भी है और उत्तर में भी है।
बिल्कुल।
लेकिन अगर इतिहास और माइथोलॉजी देखेंगे तो कृष्ण एक नहीं है, कृष्ण की परंपरा है, कई कृष्ण हैं। और जो कृष्ण हम लोग समझते हैं इतिहास में वो गो-पालक है, गो-पालक, और एक इंद्र से युद्ध भी हो रहा है कृष्ण का। कई रेफरेंस हमने पहले भी दिए हैं आपके फेसबुक पोस्ट पे। तो क्या जो महाभारत का कृष्ण है, जिसको व्याख्या ऐसे की गई है कि वर्ण व्यवस्था के, वर्णाश्रम धर्म के रक्षक के रूप में, तो क्या किस कृष्ण को लोग मानते हैं? क्योंकि अगर वर्णाश्रम धर्म की रक्षा कर रहे हैं तो यादव तो अहिर ही रहेंगे, वो क्षत्रिय तो होंगे नहीं।
होंगे नहीं।
तो ये क्या इस पे कोई विमर्श है? क्योंकि अभी देखा गया है कि सब जातियों को एक एक आइकन आरएसएस बीजेपी दे देता है, एक एक देवता देता है। वाल्मीकि इनके हैं, सुहेल देव इधर हैं, तो कहीं डलमऊ है, कहीं कृष्ण है। तो as a student of history जो हमने पढ़ा है कि कृष्ण की परंपरा है, एक कृष्ण नहीं है। महाभारत का कृष्ण जो है वो वर्णाश्रम धर्म का रक्षक कृष्ण है, और उसके पहले का जो कृष्ण है वो पशुपालक है, वो वो इंद्र से लड़ाई कर रहा है।
क्या चेतना है लोगों में, इस पे चर्चा कोई है?
बिल्कुल चर्चा है। और सबसे पहली बात यह है कि जो गो-पालक कृष्ण की बात की है, तो जो यादव या जो अहिर कहिए या गोप जातियाँ कहिए, जिसमें अन्य भी जातियाँ हैं, पाल हैं, और ये सभी कृष्ण को मानते हैं क्योंकि कृष्ण उनके जानवरों की रक्षा करता है, उनके जीविका की रक्षा कर रहा है।
हम्म।
और आप देखे होंगे कि किस तरह से यमुना पर जो आ, कालिया नाग पर मर्दन करके उन उसको अंकुश लगाने का प्रयास करते हैं या किए हैं, प्रयास नहीं उन्होंने किया, वो प्रतीक है कि किस तरह से तथाकथित सनातन धर्म में जिस तरह से छोटे जातियों को या जो अपने श्रम से जो जीने वाली जातियां हैं उनको नीचे दिखाने का प्रयत्न का विरोध किया गया है। और एक हमारे गुजरात के साथी अब नहीं रहे, जयंती भाई नाम था उनका, उन्होंने बड़ी अच्छी पुस्तक लिखी है, मूल निवासी श्री कृष्ण, और उस पर उसमें उन्होंने इस पर विस्तार से चर्चा किया है।
हम्म।
मेरा निवेदन यही है कि पूरे दक्षिण और उत्तर भारत में जहाँ जहाँ हम श्री कृष्ण को देख रहे हैं, उनकी पूजा कर रहे हैं, उसको उसी संदर्भ में देखें, उसी नैरेटिव में देखें। और जो नैरेटिव हमें महाभारत का बताया जाता है वो बिल्कुल उस कृष्ण से मेल नहीं खाता है जिसकी हम पूजा करते हैं।
हम्म।
और उस बिल्कुल ये कृष्ण जो है सो अपने लोगों के साथ गाय चराने जाते हैं, अपने लोगों के लिए अपनी जान को जोखिम में डालते हैं, उनके लिए संघर्ष करते हैं।
ये कृष्ण काले हैं। हम्म।
ये सिर्फ वो नहीं है कि कह देते हैं कि मैं ही सब कुछ हूँ और बाकी जो वर्ण व्यवस्था जो बनाई गई है वो वही मुझ में निहित है। चूँकि ये आप देखेंगे,
वहाँ उसमें कह रहे हैं कि भाई हमारा काम वर्णाश्रम धर्म की रक्षा करना कि जब जब धर्म की हानि, मतलब वर्णाश्रम धर्म की हानि होगी तब तक मेरा उदय होगा।
हाँ ये बिल्कुल ये, और ये देखिए इसमें विडंबना क्या है, जो क्षत्रिय अपने आप को घोषित करते हैं कई यादव, उनको तो आप देखते हैं कि जैसे हमारे साथ बड़े हमारे भाई जो हैं अखिलेश जी, वो जब छोड़ते हैं घर तो उसका शुद्धिकरण किया जाता है।
हम्म। हम्म।
तो आपको सामाजिक दृष्टिकोण से किस सर्टिफिकेट के साथ देख रहे हैं आप मत मानिए, लेकिन सनातन सनातन धर्म और हिंदू धर्म का सर्टिफिकेट कौन इशू करता है?
आपको देखा कैसे जा रहा है वो वो समझिए।
वो तो ब्राह्मण ही इशू करता है।
हम्म।
और उसके बाद देखिए ये जो क्षत्रिय कहलाने की परंपरा है, जो कुर्मी क्षत्रिय भी लिखते हैं और कई लोग, अब तो ये भी आ गया है कि पासवान क्षत्रिय, पासी क्षत्रिय जो
क्षत्रिय, पासी क्षत्रिय, सब क्षत्रिय सर्टिफिकेट होलसेल में बट रहा है।
बट रहा है।
हाँ, ब्राह्मण नहीं बट रहा है।
और हाँ, वो क्यों बट रहा है उसका आपने बड़ी अच्छा उल्लेख किया था कि अब जो धर्म की रक्षा करेगा तो जो उनके जो क्षत्रिय थे वो तो चले गए विदेश पढ़ने के लिए, उनके बच्चे अब ऐसे हो गए हैं कि जिनको धर्म से कोई मतलब नहीं है। धर्म की रक्षा तो कौन बहुजन करेंगे, जो पिछड़े, अति पिछड़े और दलित हैं, तो उनको ये सर्टिफिकेट दे दो और उनको लड़ा दो।
हम्म। जैसे कलवार क्षत्रिय भी है।
जी, तो ये ये परंपरा है।
है है, है क्षत्रिय।
आ, लेकिन ये दक्षिण भारत में इस पर बहुत ही क्लियर, बहुत क्लियर कट स्टैंड है और उनका ये मानना है कि जो, और देखिए इसमें विडंबना और क्या है, सत्तर साल हो गए हैं आज़ादी के, जो सम्मिलित आंध्र प्रदेश था उसमें एकमात्र मुख्यमंत्री जो हुए थे वो दलित समाज से हुए थे, पिछड़े वर्ग से तो
नहीं, उसमें पहले वाला पॉइंट जरा कवर कर लें।
जी
तो आप और यादव समाज महाभारत के कृष्ण के साथ नहीं है, पशुपालक कृष्ण के साथ है,
बिल्कुल। और हम तो लिखते भी रहते हैं और लोगों को बोलते भी रहते हैं
क्योंकि ये तो पूरा कम्युनलाइज और वर्ण इसका इस्तेमाल ऐसे किया जा रहा है।
जी। और ये नैरेटिव जो है इसको बताने की इसलिए ज़रूरत है कि आप एक सिंगल स्लेट की तरह वाइप आउट नहीं कर सकते हैं मेमोरी से लोगों के उनके आराध्य का।
हम्म। हम्म।
तो उस आराध्य का नैरेटिव क्या हो, उनकी पहचान क्या हो, उसको बहुत होशियारी से जो ब्राह्मण वर्ग है उसको वो अपने हिसाब से मोड़ देते हैं। और हमें ये ज़रूरी है, चूँकि अब हम भी सोचने समझने और पूरी तरह ये दखल रखने की हैसियत रखते हैं, तो हम अपने समाज को बताएं कि हम क्या हैं। हम वो हैं जो अगर धर्म की रक्षा करते हैं तो धर्म मतलब हमारा हुआ कि हमसे जो छोटी जातियां, जो कमज़ोर जातियां हैं, जिन पर जुल्म होता है, उसकी रक्षा करने के योग्य हम हैं कि नहीं।
कमजोर जा हम्म।
बड़ी जातियां को तो सब कोई प्रणाम करता है, लेकिन
मतलब यादव अगर धर्म की रक्षा करे तो उसका मतलब है कि अपने से दबे कुचले
जो दबे कुचले पर की रक्षा करे, और ये नहीं कि जो कोई उसको बता दे कोई कि तुम उस पर जुल्म करो और ये करो।
करे, ये यादव धर्म है।
और देखिए तमाम जो देहातों में जो संघर्ष होता है ज़मीन को लेके और गाय मवेशी को लेकर, इसमें अक्सर देखा जाता है कि सामने तो रहते हैं बैकवर्ड क्लास के लोग, लेकिन पीछे से उसका जो इस्तेमाल किया जाता है वो अन्य जो सवर्ण वर्गों द्वारा किया जाता है।
तो यादव लोग ये बात समझ रहा है अब,
हम तो समझाने के प्रयत्न में कर रहे हैं, और इसको समझने में ये डॉक्टर साहब इतनी आसानी से लोग समझ जाएं ये ज़रूरी नहीं है। इसको हमारी हैसियत जितनी है उतना हम समझा रहे हैं, लगातार हैमरिंग करना है।
लगातार हैमरिंग करते रहना।
और दूसरी बात, हमारे बड़े नेताओं को इस पर स्टैंड लेना पड़ेगा, जिनकी जिनकी जो पहुंच है बहुत अधिक है, जिनके लोग बहुत अधिक है।
हम्म। हम्म। सूरज जी, आप बिहार के रहने वाले हैं और बड़े लैंडलॉर्ड फैमिली से आते हैं। बिहार उत्तर भारत की राजनीति में सक्रिय रहते हैं, जानते भी हैं। अब दक्षिण भारत में आप सक्रिय हैं।
दोनों जगह राजनीतिक और सामाजिक चेतना में क्या सिमिलरिटी है और क्या डिफरेंसेस है?
देखिए, सिमिलैरिटी ये है कि दोनों जगह जो है सो प्रभावित हैं, जो बैकवर्ड क्लास और दलित हैं, उनकी जो ताकत है, उनका जो एकता है, उसमें कमी रहती है।
हम्म।
क्योंकि अगर एका हो जाए तो चाहे उत्तर हो या दक्षिण हो, संख्या इतनी अधिक है कि वो निश्चित तौर से वो जीतेंगे और आगे रहेंगे।
हम्म।
दूसरा सिमिलैरिटी यह भी है कि लोग अधिकतर जो है वो रिसोर्सफुल नहीं है, मतलब गरीब है, और उनके पास उतनी क्षमता नहीं है मटेरियलिस्टिकली।
हम्म। हम्म।
लेकिन अब जो एक चेंज आ रहा है वो चेंज ये है कि आंध्रा और तेलंगाना में बैकवर्ड क्लास में और ख़ास तौर से यादवों में काफ़ी ऐसे लोग हैं जो काफ़ी उस विकास में उनको हिस्सेदारी थोड़ी बहुत मिल रही है, जिससे उनका अपना रिसोर्स बढ़ रहा है, जिस जिसका परिणाम देखने में आता है कि जब वो पॉलिटिकली डिमांड करते हैं मोर एन एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन, और ये हो रहा है आंध्रा में।
हम्म।
आंध्रा में आंध्रा में जो अभी राजनीति है पूर्ण रूप से केंद्रित है रेड्डीज़ के हाथ में, और उनसे जो मुकाबला करते हैं वो कम्मा और कापू समुदाय करते हैं।
अच्छा, आंध्रा में। हम्म।
कापू जो है तेलंगाना में बैकवर्ड है, लेकिन आंध्रा में बैकवर्ड नहीं है।
हम्म।
तो उस राजनीति में बैकवर्ड नहीं, वो तो वेल्मा कम्युनिटी के हैं जिसकी संख्या दो परसेंट लगभग सिर्फ है, और इसी तरह रेड्डीज पूरे संख्या जो है पाँच प्रतिशत से अधिक नहीं, लेकिन पूरे राज्य का रिसोर्सेस, पूरे राज्य के ज़मीन और ये उनके हाथों में।
केसीआर उसी कम्युनिटी के हैं? हम्म।
उस बीच में जो अभी सभाएं हुई हैं, चाहे आंध्रा में हुई, जैसे बीपी मंडल के प्रतिमा का अनावरण हो रहा था, उस समय बड़ी सभा हुई, आप भी थे मौजूद जिस दिन अनावरण।
हम्म।
उसी तरह जो तिरुपति में अनावरण हुआ था, तो इन सभाओं के माध्यम से वहाँ जो प्रेजेंस रहता है सिर्फ बैकवर्ड क्लास के लोगों का या दलित समुदाय के लोगों का। तो अब इनकी इन मांग हो रही है कि हमें राजनीति में हिस्सेदारी मिले। दिक्कत यह है कि जो वहाँ प्रमुख राजनीतिक दल हैं वो सब कंट्रोल में इनके एक भी नहीं है, एक के भी अध्यक्ष जो हैं सो बैकवर्ड क्लास नहीं है, चाहे आंध्रा ले लें या तेलंगाना।
हम्म।
अभी तेलंगाना में इलेक्शन होने वाला है, केसीआर के पार्टी के अध्यक्ष केसीआर हैं, वो वेल्मा कम्युनिटी के हैं। कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष जो हैं सो रेवंत रेड्डी हैं, वो रेड्डी कम्युनिटी के हैं। बीजेपी के जो अध्यक्ष हैं केशव रेड्डी हैं, वो रेड्डी हैं। और एक अकेला बीएसपी पार्टी है जिनके आर एस प्रवीण जो हैं सो फॉर्मर ऑफिसर हैं दलित समुदाय से। लेकिन एक थोड़ी सी दिक्कत उसमें है कि उन पर तो लोगों का बहुत विश्वास है, लेकिन बसपा के कुल मिला के जो वातावरण है उसमें जो दलित समुदाय का पूरा विश्वास अगर हो जाए तो वो भी बहुत अच्छा करेंगे, लेकिन वो हो नहीं पा रहा है, वहाँ दिक्कतें आ रही हैं।
हम्म।
और बैकवर्ड क्लास तो ज़ीरो है वहाँ।
आपको आश्चर्य होगा कि जी यादव हैं, पद्म
बैकवर्ड यादव तो बैकवर्ड क्लास में ही है ना वहाँ पे। जैसे यहाँ अखिलेश यादव या तेजस्वी यादव हैं, लालू प्रसाद यादव है, अग्रेसिव है पॉलिटिक्स में है, हाँ, एक पॉलिटिकल स्पेस।
वो वहाँ नेतृत्व की कमी है, वहाँ नेतृत्व की बिल्कुल कमी है।
अच्छा।
तेलंगाना में जो प्रमुख यादव नेता थे, जो एनटीआर के समय में कैबिनेट मंत्री थे, कृष्णा यादव, उनको एक तरह से राजनीति में साजिशन साइड कर दिया गया है। दूसरे जो हैं, जो केसीआर की पार्टी में है, वो कुछ बोलते नहीं है। कांग्रेस पार्टी में जो अंजय यादव या जो भी हैदराबाद से सांसद थे, उन लोग का केंद्र बैकवर्ड क्लास राजनीति नहीं होकर वो अपने और अपने परिवार के लिए राजनीति करते हैं।
हम्म।
यहाँ जो भी पार्टी, और अभी चुनाव होने वाला है, मैं ambedkarnama के माध्यम से तेलंगाना में जो हमारे साथी हैं उनसे अनुरोध फिर करता हूँ कि बैकवर्ड क्लास और दलित का जो एक साथ आना और आदिवासी का, जो कि 11 अप्रैल को जो बैकवर्ड क्लास पॉलिटिकल फ्रंट बना था, जिसमें तमाम छोटे-छोटे दल साथ आए थे, अगर वो होंगे तो निश्चित तौर से 20-25 सीटें वो जीत लेंगे, ये मेरा अपना विश्वास है और मैं अपील करता हूँ उनको कि वो साथ आए।
हम्म। तो मैं क्या ये समझा जाए कि जो पिछड़ी पॉलिटिक्स है या यादव पॉलिटिक्स कह लीजिए, वहाँ तो लोग संगठित हो रहे हैं, संसाधन भी है, पैसा भी है।
हम्म। जी।
नॉर्थ में राजनीतिक चेतना ज़्यादा है, वहाँ संसाधन और सामाजिक चेतना बढ़ रही है।
ज़्यादा। जी।
तो क्या इसका एक पैन इंडियन अम्ब्रेला बनेगा और उसमें क्या ये यादव महासभा या बैकवर्ड क्लासेस मीटिंग, मीटिंग हो रही है, तो एक एक तरह से ये अति पिछड़े और दलित के प्रोटेक्टर बन के उभरेंगे या क्या, क्या आपको लग रहा है?
देखिए, ये जो भी पैन इंडिया बन रहा है, इसमें सोशल मीडिया का बहुत बड़ा योगदान है।
हम्म। हम्म।
आप जैसे चैनल्स जो हैं यूट्यूब और दूसरे मीडियम से पूरे नॉर्थ और साउथ के लोग जुड़ गए हैं, बैकवर्ड क्लासेस के जुड़ गए हैं। और बैकवर्ड क्लासेस का मतलब ही होता है जिसमें S C, S T and O B Cs, जो सिर्फ ओ बी सीज को वहाँ बी सीज कहते हैं, तो वो राजनीति नहीं चल रही है।
हम्म। हम्म।
यहाँ पूरे बैकवर्ड क्लासेस को साथ में लाने की राजनीति चल रही है। और उसमें जो तो, आप जानते हैं कि समुदायों के बीच में थोड़ी बहुत कॉन्फ्लिक्ट रहता है और आपस में नेतृत्व में एक जो कम्युनिटी है उसमें भी नेतृत्व के लिए काफ़ी जद्दोजहद होती है।
कॉन्फ्लिक्ट रहते हैं,
लेकिन बावजूद इसके वो अगर कोई पार्टी, और मैं तो समझ रहा था कि कांग्रेस पार्टी उस दिशा में काम करेगी जैसे कर्नाटक में उन्होंने काम किया, अगर तेलंगाना में करेंगे निश्चित तौर से पावर में आएंगे। लेकिन वो उनकी सोच जो है वही रेड्डी के 45 सीट, बयालीस सीट केसीआर की पार्टी ने रेड्डियों को दिया है और इन कांग्रेस पार्टी ने 45 में दिया है।
खाली Reddy's versus Reddy's।
Reddy's versus Reddy's हो रहा है। और उसमें जो है, जो कांग्रेस जिन सीटों पर जीत सकती है वहाँ वो दूसरे कम्युनिटी को दे ही नहीं रहे।
उनको एक तरह से साइडलाइन किया जा रहा है।
हम्म।
और डॉक्टर साहब एक बहुत बड़ी बात है, पैन इंडिया आपने कहा, मेरी अपनी समझ है कि अगर एक भी पार्टी बैकवर्ड क्लासेस का पैन इंडिया पार्टी हो वास्तव में, जैसे एक समय में बसपा ने उस दिशा में कदम बढ़ाया था काशीराम जी के नेतृत्व में, वैसा कोई अम्ब्रेला हो तो उसको भारत में सत्ता में आने से कोई रोक नहीं सकता है। उस लेवल का कॉन्शियसनेस तमिलनाडु से लेकर हरियाणा तक और इधर आप देख रहे हैं आसाम से लेकर पूरे गुजरात तक।
अच्छा, आप तो जाते हैं दक्षिण भारत में और उत्तर भारत के लीडर्स नहीं जा पाते हैं।
जी जी। नहीं, इनके प्रायोरिटी में वो है ही नहीं। सामाजिक चेतना और सामाजिक संघर्ष काशीराम जी जैसे नेता समझते थे और वो ये भी समझते थे कि कैसे जोड़ा जाए विभिन्न समुदायों को, और उसके लिए उन्होंने एक पैटर्न बनाया जिसको दुखद रूप से आरएसएस फॉलो कर लेती है, बीजेपी फॉलो कर लेती है, लेकिन हमारे जो बैकवर्ड नेता हैं या दलित नेता हैं वो फॉलो करके वो उसको आगे नहीं बढ़ रहे हैं।
हम्म।
और हम समझ रहे हैं कि उनको एक, एक पूरे, और सबसे बड़ी बात है देखिए कैसे आप राजनीति कर रहे हैं। डीएमके पार्टी ने काफ़ी हद तक बीजेपी के लाइंस पर अपने आप को संगठित किया है। उनकी जो व्यवस्थाएं हैं, उनका जो सिस्टम है वो बहुत ही फुल प्रूफ है। उनके यहाँ वॉर रूम होता है, उनके यहाँ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, मीटिंग्स होती है। और ये आप बाकी नॉर्थ इंडियन पार्टीज़ को देख लें, उसमें तो मुख का कानून चलता है कि जो बड़े नेता के मुख से नहीं।
चलिए अब हाँ हाँ चलिए अंतिम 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 सवाल। आप लोग जैसे एक्टिविस्ट जो है लगातार बैकवर्ड क्लासेस को एक करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन रोहिणी का जो कमीशन था उसका रिपोर्ट पेश हो गया है, अभी स्पेशल सेशन होने वाला है पार्लियामेंट का, तो क्या सरकार ओबीसी के बीच में बंटवारा करना चाहती है?
सरकार तो चाहती है, और सरकार से मेरा प्रश्न ये है कि आपने मुकम्मल रूप से तो दिया ही नहीं है।
कि
तमाम आरटीआई कहते हैं कि बैकवर्ड क्लास का रिप्रेजेंटेशन 12% से ऊपर नहीं है कहीं, जो 27 भी मिनिमम होना चाहिए।
हम्म।
और इस बात को समझते हुए जो अपोजिशन लीडर्स हैं, खासतौर से जो बैकवर्ड क्लासेस की राजनीति कर रहे हैं, वो उस तरह से नैरेटिव अपना बनाते हैं कि जैसे बीजेपी एक प्रश्न छोड़ती है उसका जवाब वो ढूंढने में लग जाता है।
हम्म।
मेरा निवेदन था कि आज जाति जनगणना पर अगर राष्ट्रीय स्तर पर एक मजबूत तरीके से आंदोलन होता तो भारतीय जनता पार्टी को जवाब देने की नौबत आती, और जिसका जवाब उसके पास नहीं था, क्योंकि वो शुरू से ही वो एक सवर्ण पार्टी के रूप में है। वो चाहे कितना भी वो आवरण ओढ़ ले, वो मनुवादी हैं, वो सवर्ण राजनीति करते हैं और बैकवर्ड और दलितों को सिर्फ इस्तेमाल करते हैं, ये बात दिख जाती, लेकिन वो कर नहीं रहे हैं।
हम्म।
और दो मुद्दे ऐसे हैं,
वो दलित और पिछड़ों के कंधों पे जो है ना हिंदू हिंदू राष्ट्र की पालकी ढोवाना चाहते हैं।
नहीं वो तो हमारे नेता क्या कर रहे हैं? क्या उन्होंने जाति जनगणना पर राष्ट्रव्यापी आंदोलन के लिए कोई प्रयास किया?
हम्म।
अरे उनको छोड़िए,
सोनिया गांधी ने चिट्ठी लिखा है अभी नौ पॉइंट उन्होंने डाले हैं, उसमें जाति जनगणना टॉप पे है।
अच्छा, मैं मैं तो सिर्फ आपको याद दिलाना चाहता हूं कि जब दिल्ली यूनिवर्सिटी में 200 पॉइंट रोस्टर के विरुद्ध जो आंदोलन हो रहा था, सॉरी तेरह पॉइंट रोस्टर के विरुद्ध और 200 पॉइंट रोस्टर पुनः लागू करने के लिए, जिसमें आपने कॉल दिया था संविधान बचाओ संघर्ष समिति की तरफ से, हमारे तमाम जो शिक्षक हैं सभी लोग जुड़े हुए थे और जिसमें किसी को उसमें ऐतराज नहीं था।
हम्म, तेरह पॉइंट रजिस्टर।
ये बात थी कि कॉल कौन देगा भारत बंद का, कहीं वो फेल नहीं हो जाए।
हम्म।
और संविधान बचाओ संघर्ष समिति की तरफ से आज भी मैं शुक्रगुजार हूं कि आपने वो इनिशिएटिव लिया और आपने कॉल दिया, जिसके संदर्भ में पूरे भारत में एक एकता दिखी दलितों और पिछड़ों की, और ख़ासतौर से शैक्षिक जगत से जुड़े हुए लोगों की, और उस चीज़ में हम कामयाब हुए। प्रकाश जावड़ेकर को उसी दिन पाँच मार्च को चार बजे शाम को कहना पड़ा कि हम इसको विड्रॉ कर लिए। जाति जनगणना में आसानी से हो सकती है। और अगर राजनीतिक दलों को लगता हो कि उनके कॉल को प्रॉपर रिस्पॉन्स नहीं मिले तो सामाजिक संगठन हम तैयार खड़े हैं, आप हमें तो इनिशिएटिव लेने दीजिए, आपको मन होगा तो पीछे से समर्थन दीजिएगा, नहीं होगा तो नहीं दीजिएगा।
चलिए, तो सूरज जी आजकल यादव महासम्मेलन में दक्षिण भारत की यात्रा कर रहे हैं और यादव धर्म की एक परिभाषा दे रहे हैं कि यादवों का धर्म सांप्रदायिक शक्तियों के साथ जाना नहीं है, बल्कि अपने से कमजोर दबे कुचले लोगों की रक्षा करना है, यही यादव धर्म है। देखते रहिए AmbedkarNama, जल्दी मिलता हूँ। शुक्रिया।